गुजरात में चुनावी दंगल चल रहा है, पार्टियों का एक दूसरे पर हल्ला बोल है। चुनावी शंखनाद कौन करेगा ये बड़ा सवाल बना हुआ है, लेकिन अपने अपने स्पेशल रिपोर्ट के साथ जनता के बीच जाकर मतदाता का मन टटोलने की और वोट जीतने की कोशिश में पार्टियाँ लगातार लगी हुई हैं। क्या सब कुछ ब्लैक एंड व्हाइट है या वास्तव में यहाँ पर कुछ ग्रे भी है? चुनावी दस्तक कौन देगा जोरदार तरीके से, ये बड़ा सवाल बना हुआ है। आप दोनों का बहुत स्वागत करते हुए सबसे पहले मंत्री जी आपसे ही शुरुआत करते हुए, क्या है तैयारी आप लोगों की गुजरात को लेकर?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी हमेशा हर चुनाव को गंभीरता से लेता है और हर चुनाव की तैयारी पहले से कर देती है। जैसे कि अब ये चुनाव जैसे ख़त्म होगा, अगला चुनाव जब भी आएगा, हम जैसे ये चुनाव ख़त्म होगा उसके नेक्स्ट डे हमारी तैयारी हो जाएगी।
चुनाव ही लड़ते रहेंगे, काम कब करेंगे? जनता तो ये सवाल पूछ रही है ना।
देखिए, मैं यही चीज़ को डिस्क्रिप थोड़ा आपके सामने ये करना चाहता था, थोड़ा विस्तृत करना चाहता था कि हम जैसे ही चुनाव में जीतते हैं उसी दिन से हम वो सेवा कार्य शुरू करते हैं जो जनता के हित में होता है। तो जैसे ही हम आज तक जनता के हित में सेवा कार्य करते करते करीब करीब 27 साल से गुजरात के हर चुनाव हम जीतते आ रहे हैं, वही हमारी सफलता का राज है कि जैसे ही हम चुनाव जीतते हैं उसी नेक्स्ट डे हम वो सेवा कार्य शुरू करते हैं।
इस बार संचार स्थापित हो पा रहा है राज्य की जनता के साथ?
बिल्कुल बिल्कुल होगा, जबकि हमारा विभाग ही है और पूरे देश में आप जानते हैं कि अब आने वाले कुछ समय में फाइव जी भी हो जाएगा।
हम्म। फाइव जी भी हो जाएगा। सपने बहुत बड़े बड़े दिखा रहे हैं। मैं फाइव जी वाले सवाल पर आऊँगी, लेकिन सर Congress का ये हाल क्यों है? क्या से क्या हो गए देखते देखते। एक सौ उनचास सीटें जीतने वाली Congress पार्टी अभी ये क्या हाल बनाकर रखा हुआ है आप लोगों ने? कहीं भी टक्कर में BJP के नजर आ रही है क्या Congress पार्टी गुजरात में?
देखो, Congress मैं मानता हूं कि लोकशाही में मानती है। आपको पता है, हम कभी नहीं बताए कि हम एक सौ बयासी में के एक सौ बयासी लाएंगे। हम रियलिटी पे कहते हैं हम 125 प्लस लाएंगे और आएगी।
कैसे लाएंगे सर, कैसे लाएंगे?
देखो, आप अभी देखो कि जब जब चुनाव आया, हर पांच साल का चुनाव का रिकॉर्ड देखेंगे तो हर बार Congress की सीट बढ़ी है, कभी कम नहीं हुई है। मोदी जी होने के बावजूद भी हमारी हर पांच साल में सीट बढ़ी हुई है। सवाल इतना है कि लास्ट टाइम हम थोड़े सीटों के लिए रह गए और मैं मानता हूं कि आज इस बार जिस तरह हमारा कार्यकर्ताओं को पता चल गया है कि भी सत्ताईस साल से हमारी सरकार नहीं है और कार्यकर्ता डटे हुए हैं और कार्यकर्ता का वर्क देखते हुए हम बूथ में जाते हुए देखते हैं तो मुझे लगता है कि हम लोग निश्चित तौर पे इस बार 125 प्लस लाएंगे।
कार्यकर्ताओं में जोश दिखाई क्यों नहीं देता है? आपके जो बड़े नेता हैं वो दूसरी ट्रैक पर रेस लगा रहे हैं, जहां पर कंपटीशन है अगर उसको वो छोड़ देंगे तो फिर इनके लिए तो खुला मैदान है ना।
देखो, वो, वो आपको वो, वो बाईस तारीख को, बाईस बीच में दो बार आके गए, तीन बार आके गए राहुल जी, द्वारका में आए थे, दाहोद में आए थे, अहमदाबाद में आए थे, तीन बार आके गए।
राहुल गांधी कब आएंगे यहां पर? इतनी देर क्यों लगा दी हुजूर आते आते? 2017 में तो यहीं पर डेरा डाल लिया था उन्होंने, तभी तो लाए ना 77 सीटें।
अरे वो बात अलग थी, इस बार तीन बार आके गए। सवाल ऐसा है कि अभी हमने जो इस बार कॉन्सेंट्रेट जो किया हुआ है, हमने हर बूथ को कॉन्सेंट्रेट किया है। हमने हमारी कमी देख ली है कि हमारा जो वोटिंग होता था वो हमारा जो खुद का वोट था वो वोट को हम वोटिंग नहीं करा पाते थे, उसके कारण हमारी जो सीटों कम आती थी। इस बार हम बताएंगे, हम कभी एक सौ बयासी नहीं बताएंगे, लेकिन 125 प्लस आएंगे, hundred and one percent.
125 प्लस आ रहा है Congress party, वो 125 प्लस आ रहे हैं, फिर आप लोग कहां जाएंगे?
देखिए, Congress की बात तो वही करेंगे, लेकिन देश की जनता जानती है कि Congress आज नेतृत्व विहीन है, संगठन विहीन है और आंतरिक लड़ाई में इतनी त्रस्त है कि Congress धीरे-धीरे देश के एक तरीके से हर क्षेत्र से गायब हो रही। गुजरात में आप जानते हैं कि 27 साल से Congress सत्ता में नहीं है। इसका कारण मैंने जो बताया वो तीन कारण तो है ही, लेकिन गुजरात की जनता का मूड समझ पाना, गुजरात की जनता को कनेक्ट कर पाना, वो Congress के लिए बड़ी मुश्किल की बात है।
हम्म, वो भी तो आप ही के नेता थे, मूड समझ कर चले गए 2019 में उधर। क्या सोच कर गए सर आप Congress में?
ठीक है,
देखो, मैं राजनीति में जब शुरुआत मैंने मेरी राजनीति की थी तब भावनाओं से की थी। मुझे लगता था कि जिस भावना से मैं मेरा पूरा युवा भारतीय जनता पार्टी जनसंघ में जो दिया, लेकिन एक के बाद एक के बाद मेरा अनुभव के आधार पे मुझे लगा कि ये सब ठीक नहीं चल रहा है। जिस भावना से मैं जिस पार्टी से जुड़ा था वो मुझे लगा कि मैं ये भावना मेरा मेरा जिंदगी मैंने मेरा युवा धन मैंने व्यर्थ कर दिया।
ये 2019 में आपको समझ में आया।
पढ़न
आप यहां पर ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर थे BJP की सरकार में।
नहीं थे ना, थे। मैं, मैं क्या नाम बोलता हूँ, मैं ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर था, IT minister था, सब कुछ था। मैं स्टेट ट्रांसपोर्ट का अध्यक्ष भी था, दो बार विधायक भी था। इसमें कोई ऐसी बात नहीं थी। सवाल इतना है कि हम लोग जिस भावना से आज जिस तरह की बातें किया जाती है, सब bluff, everything is bluffing. What you are doing? आप देश की हालत क्या बना के रखी है? ठीक है, तो प्रचार चलता है, पैसा खर्चा होता है, अब आपका पूरा कंट्रोल देश पे सब एजेंसियों पे लगा हुआ है, लोग घबराते हैं, उसके हिसाब से बाहर नहीं आते। सिचुएशन क्या है देश की आज? आज इतनी महंगाई, इतनी बेरोजगारी, कोई बोलने वाले हैं? गुजरात की बात करो, बार बार लड़के बच्चियां बच्चियों मेहनत करती है, पेपर फूट जाता है, कोई बोलने वाला नहीं है। मोरबी का देखो आप, लट्ठाकांड का देखो आप, कोई बोलने वाला नहीं है। मैं बताऊं, गुजरात की प्रजा तो, गुजरात की प्रजा को इतना कमजोर मत समझो, यह नवनिर्माण करने वाली प्रजा है।
आप लोग बोलिए ना, 77 सीटें जीतने वाली Congress पार्टी क्यों नहीं हल्ला बोलती है इनके खिलाफ? क्यों नहीं सड़क पर उतरते हैं आप लोग?
क्या हल्ला, कौन हल्ला नहीं बोलते?
क्यों नहीं सरकार को घेरते हैं?
ये मैं क्या बोल रहा हूं, ये मैं हल्ला ही बोल रहा हूं।
ये तो इस मंच पर बोल रहे हैं ना।
दुख होता है, दुख बहन जी, इसमें ऐसा है, हमको दुख होता है। गुजरात की प्रजा आज जिस तरह सहन कर रही है, लोग घबराते हैं, एक व्यापारी आ नहीं सकते। हमको आज घाटलोडिया में अगर ऑफिस करनी है ना तो हमको ऑफिस नहीं मिल रही है। क्या बात करते हो आप?
घाटलोदिया में Congress को ऑफिस, जहां से मुख्यमंत्री विधायक हैं, जहां से विधायक हैं वो
घाटलोडिया में को Congress को ऑफिस देने के लिए सब लोग मना कर रहे हैं, जहां पर मुख्यमंत्री लड़ रहा है, जहां से विधायक हो।
अमीबेन याग्निक को आपने मैदान में उतारा है।
अरे पूछो सीजे चावड़ा जी को जो चुनाव लड़ा था, किस तरह का उनको वहां पर ऑफिस मिला था।
हम्म,
ये सिचुएशन रख के गुजरात में रखी हुई है।
दोनों तो रिकॉर्ड मतों से जीती है ना घाटलोदिया सीट। एक बार एक लाख दस हजार से Congress को हराया, एक लाख सत्रह हजार से मुख्यमंत्री ने आपके उम्मीदवार को हरा दिया सत्रह में।
वो तो जो हार, हार जीत, हार जीत की बात, मेरी बात आपको दूसरा बताऊं, घाटलोडिया में हमने अभी पांच बूथ ऐसा निकाले जो फ्लैट में नीचे अपनी ऑफिस में थे,
हम्म,
आज तक किसी ने नहीं देखा था। पांच बूथ अर्जुन फ्लैट था, उसकी स्कीम वो मैं जानता हूं कौन है वो लड़का, वहां पर उनकी ऑफिस में से बूथ निकला और वहां वोटिंग होता है, क्या स्थिति होती थी। अभी अभी हमने जो जो बूथों का निकाला है, एलिस बीच में मानते हैं कि बहुत लीड आती है, लेकिन
ये लोग डर रहे हैं इसलिए ऑफिस आपको नहीं खोलने दे रहे हैं घाटलोदिया में।
मैं किसी को ब्लेम नहीं करता हूं, लेकिन जो हो रहा है वो हकीकत में बता रहा हूं।
देवू सिंह जी डर रहे हैं आप लोग Congress पार्टी से।
देखिए, मैं तो ये समझता हूँ कि Congress को अपनी ऑफिस भी लोग खोलने नहीं देते, इसका मतलब वो प्रचंड जन समर्थन है सीएम साहब को इस क्षेत्र में कि जहां वो भाजपा के लिए हर लोग समर्पित है। वो चाहते हैं कि यहाँ किसी की जरूरत नहीं। लोकतंत्र की ये जो बात कर रहे थे,
अमीबेन कहां पर जाएंगी अगर ऑफिस नहीं खोलेंगे वहां पर? तो
नहीं नहीं, वो अरे कहीं भी ऐसा कोई मना ही नहीं कर रहा है।
नहीं नहीं, वो तो हम तो
आप जो बोल रहे हैं ना भाई, उम्मीदवार है हमारे साथी विपुल भाई, हम लास्ट में कंटेस्ट सामने किया था एक दूसरे के, हमारे प्रतिस्पर्धी रहे, लेकिन वो भी मुझे अच्छी तरह जानते हैं।
वो उम्मीदवार हैं Congress की वहां से। हम्म,
ऐसी एक जगह भी नहीं है जहां भाजपा के डर से कोई ऑफिस ना खोल पा रहा हो। और ये क्षेत्र अगर सीएम का है तो मैं ये मानता हूं कि सीएम के साथ वो भावात्मक लोग के जो जुड़ाव है, इसी का कारण है कि वहां बाकी कहीं कोई प्रॉब्लम ही नहीं है।
Congress भी डर बता रही है आपका, आम आदमी पार्टी भी। arvind kejriwal जो चुनावी मैदान में ताल ठोक रहे हैं, उनकी ओर से यह कहा जा रहा है कि दरअसल जब जनता के बीच जाओ पूछो कौन जीतेगा, वो तुरंत जवाब देती है BJP, लेकिन थोड़ी देर बातचीत करो तो वो कहती है हम तो डर की वजह से बोल रहे थे, वरना BJP के लोग हमारी पिटाई कर देते। अंदर अंडर करंट है आम आदमी पार्टी का, लेकिन डर की वजह से लोग खुलकर इजहार करने से बचते हैं।
आम आदमी पार्टी की विश्वसनीयता, आम आदमी पार्टी के लोग गुजरात की जनता को जिस तरीके से समझ रहे हैं, उसमें बहुत बड़ा अंतर है।
गुजरात की जनता विश्वास और एक तरीके से भरोसा पर जब सरकार खरी उतरती है तो हर साल भाजपा को समर्थन करती आ रही है। गुजरात की जनता ने 27 साल तक एक ही पार्टी को समर्थन किया, इसका मतलब यह हुआ है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकारों ने, भारतीय जनता पार्टी की संगठन में काम करने वाले हमारे कार्यकर्ताओं ने गुजरात की जनता का विश्वास प्राप्त किया है और उस विश्वास, उस जनता के भरोसे के आधार पर 27 साल से हम एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, देखो किसी भी स्टेट का अगर डेवलपमेंट करना है तो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी का भी आवश्यकता होता है और एडमिनिस्ट्रेटिवली भी वहाँ एक स्टेबिलिटी हो।
हम्म।
आज गुजरात पूरे देश में अगर सर्वोच्च स्थान पर है, एक तरीके से ग्रोथ का इंजन बना है, तो उसमें पॉलिटिकल स्टेबिलिटी एक बहुत बड़ा अहम रोल निभाता है।
अरे आपको तो राजनीतिक स्थिरता दे दी, लेकिन महंगाई की जो मार जनता झेल रही है, आपको अंदाजा है सिलेंडर कितने रुपए में मिल रहा है? आप लोग कितने परेशान हैं?
देखिए, बिल्कुल देखिए, पहली बात तो मैं भी ये स्वीकार करता हूं, लेकिन ये महंगाई क्यों है? जब कोरोना की क्राइसिस हुआ, रशिया यूक्रेन का युद्ध हुआ, कुछ ऐसी जैसे फर्टिलाइजर का बाहर से आना, पेट्रोल आना, गैस आना, कुछ इम्पोर्टेंट जो इंपोर्ट होती है कुछ चीज वस्तु, इसके साथ जो कास्केडिंग इफेक्ट आता है वो तो हर पूरे विश्व में है। आज हम ग्लोबल विलेज के जमाने में हैं, लेकिन नहीं तो इसीलिए इसीलिए मैं बता रहा हूँ, बाकी देशों की जो डेवलप कंट्री की तुलना में भारत का जो इन्फ्लेशन रेट है वो बहुत कम है।
अरे इसीलिए तो आप सरकार में है ना कि महंगाई से राहत दिलाएं। हम्म। हम्म।
आप अमेरिका, यूएस या डेवलप कंट्री के कंपेयर में देखेंगे तो भारत का जो महंगाई दर है वो बहुत कम है। और वो महंगाई है, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ महंगाई है।
मुद्दा नहीं रहेगा महंगाई। हाँ।
मैंने शुरू में पहला सेंटेंस ही बोला कि महंगाई से हम आंख बंद करके ये बोले कि महंगाई नहीं है, ऐसा नहीं है।
बिमल शाह जी वो कह रहे हैं महंगाई है,
लेकिन महंगाई क्यों है और
उनको
लेकिन कोरोना की वजह से है और दुनिया भर के दूसरे मुल्कों के हिसाब से
इस महंगाई का हमने क्या उपाय किया है वो भी इस देश की जनता जानती है,
सवाल
कम है महंगाई।
गुजरात की जनता जानती है।
सवाल सवाल इतना है कि क्रूड ऑयल का रेट इतना कम होने के बावजूद भी यहाँ पेट्रोल डीजल का रेट बढ़ता है, क्योंकि यहाँ पर जिस तरह का उन्होंने एक्साइज लगाया हुआ है और एक्साइज का पैसा जो गवर्नमेंट में जमा होता है, उसकी जो एडवर्टाइजमेंट जो होती है, जो हर पेट्रोल पंप पर जो फोटा लगता है, ये सब खर्चा जो होता है, तो प्रजा को जो करना वो करे, लेकिन हमारी एडवर्टाइजमेंट होनी चाहिए, हम, हम, उसका पैसा उसमें खर्चा करना चाहिए।
हम्म।
दूसरी बात, अगर आप आप देखो डॉलर की जो बात करते थे, क्या रेट हो गया रुपीस का, कौन चिंता करता है? पूरे देश में आज जो हालत इकोनॉमी की बना के रखती है, रात को एक सपना आया, शाम को बोल दिया कल नोटबंदी हो जाएगी, सपना आया जीएसटी हो जाएगा। अरे आज हमारे छोटे छोटे व्यापारियों को पूछो आज गुजरात में।
नोटबंदी जीएसटी की बात कई चुनाव भी तो हुए, जीत कर तो आए ये।
अरे बहन जी, चुनाव जो एक बात अलग है, मैं मैं बताऊं, वो मैं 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 वही बात करता हूं।
16 में नोटबंदी होती है, जीएसटी लगता है, 2019 ये प्रचंड तरीके से जीतते हैं।
अरे चुनाव चुनाव, अब हर बात को चुनावी बात पे ले जाता हूं, सवाल
जनता तो चुनाव में ही मोहर लगाती है ना कि इसको कौन चाहिए।
वो आएगा नहीं, ऐसी बात नहीं है। जनता को पता चला है लास्ट सत्ताईस साल में और लास्ट पांच साल में जो आ, हमारे जो लोकसभा के चुनाव हुए उसमें जिस तरह का चुनाव हुआ है, आपने सभी जगह के चुनाव का अगर आप इस तरह का देखो तो आपको पता चले कि क्या ये सही ढंग से लोकशाही के हिसाब से चुनाव करा रहे हैं, करा रहे हैं, चुनाव नहीं हो रहा है।
लोकशाही के हिसाब से चुनाव नहीं हो रहा है।
लोग बोलते हैं आज आज सभी जगह पे सभी राज्यों के लोग भी बता रहे हैं कि जिस तरह की स्थिति में आज जो चुनाव हो रहा है, जिस तरह कॉन्फिडेंस से बता रहे हैं कि हम एक सौ बयासी सीट लाएंगे, क्या बात है यार, एक सौ बयासी सीट क्या बोलने का भी कैसे आ सकता है जिम्मेवार आदमी को, जिम्मेवार आदमी को कैसे वो आज आ सकता है एक सौ बयासी सीट आएगी?
अरे पिछली बार भी तो डेढ़ सौ इन लोगों ने बोली ही थी, निन्यानवे ही आई थी ना। अब पिछली बार तो डेढ़ सौ बोल रहे थे, निन्यानवे ही आई थी ना।
नहीं है, नहीं आएगी। वही मैं वही बात कर रहा हूं।
तो पिछली बार वाला ठीक था ईवीएम मशीन, इस बार वाला खराब हो जाएगा।
क्या मैं मशीन की बात नहीं कर रहा हूं।
मैं वही
हाँ
देखो, मशीन का उपयोग तो जो करता है वो करने दो।
बोलने जा रहा था कि अब
हमने ये सब ऊपर करके हमको, हम जानते हैं कि मशीन के लिए उसको जितना वोट मिलना मिले, लेकिन हमको प्रजा में जाके हमारा जो बूथ में कार्यकर्ता जाके हमारा वोट डलवा के हम बता देंगे कि आप जाए मशीन का उपयोग करो या ना करो, लोकशाही को दबाने की कोशिश करो या ना करो, हमारा कार्यकर्ता इस बार चुनाव जिताएंगे।
सर, इससे तो आप जनता को भ्रम में डाल देंगे ना। अच्छा खुद बताएं आप, यहां पर गृह मंत्री amit shah कितने लंबे समय से मौजूद हैं, गुजरात चुनाव के लिए रणनीति बना रहे हैं।
जी
प्रधानमंत्री अभी विदेश में है, लेकिन उसके बाद उनके ताबड़तोड़ दौरे हैं यहाँ पर। उसके पहले भी कई बार योजनाओं के शिलान्यास उद्घाटन के लिए वो आ चुके। आपके नेता अगर नदारद रहेंगे, मैं 2017 का चुनाव कवर करने आई थी, मुझे याद है जो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई थी कि राहुल गांधी जनेऊधारी ब्राह्मण हैं, मंदिर मंदिर वो घूम रहे थे, एक अलग तरह का करंट दिख रहा था, क्योंकि 2016 में पाटीदार आंदोलन हुआ था, उसका फायदा आपको मिलता हुआ नजर आ रहा था, 77 सीटों में दिखा। इस बार लेकिन आपके नेता नदारद हैं, बड़े-बड़े चेहरे BJP में शामिल हो चुके हैं, आपके 20 विधायकों ने इनका दामन थाम लिया है। आप लोगों को अंदाजा है आपकी जमीन के पैर के नीचे से जमीन खिसक रही है?
देखो, मैं आपको बता, आप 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 जिस तरह मानते हो, हमारा कंपेरेटिवली मार्केटिंग कम है और हम इतना उन लोगों जैसा पैसा एडवर्टाइजमेंट में खर्चा नहीं कर सकते।
आप लोगों ने गलतफहमी तो नहीं पाल के रखी हुई है?
मैं बताऊं आपको, मैं मैं हमारा जो आज आज जो हो रहा है ना, हमारा चार महीने चार महीने से चार महीने से मैं बता रहा हूं आपको, चार महीने से हमारा एक एक असेंबली सीट पर एक एक पोलिंग स्टेशन के जो बूथ है उसके ऊपर हमारे कार्यकर्ता या लीडर आए हुए डटे हुए हैं।
बड़े नेताओं के आने में पैसा खर्चा कहां है? गुजरात में चुनाव है, महाराष्ट्र में है, केरल में है, तमिलनाडु में है, आप खुद बताएं ना।
मैं बताऊं आपको, दूसरा मैं बताऊं कि आप जो कहे हमारी यूथ की रैली आपने देखी होंगी, हमारा कन्वेंस अब दो सम्मेलन जो द्वारका में हुआ था, दाहोद में हुआ था, अहमदाबाद में हुआ था, वही उसकी संख्या सरकारी सहयोग किस तरह का नहीं, खुद हमारा कार्यकर्ता अपने पैसों से वो सब कार्यक्रम में आए।
मैं तीसरा बताऊं आपको, आज भी जिस तरह हमारी जो पांच यात्रा हुई, उनकी जो गौरव यात्रा निकली थी, उससे बहुत अच्छी, कोई गवर्नमेंट मशीनरी का उपयोग नहीं, उसके बावजूद भी आज गुजरात में हमारी जो यात्रा वो चली है, मैं मानता हूं इस बार गुजरात का मूड अलग है। ठीक है, वो लोग कोशिश कर रहे हैं, येलो सेफ्रॉन हो या अ, येलो कमल की बात करें या ग्रीन कमल की बात करें या अपने सेफ्रॉन कमल की बात करें, तीनों कमल इकट्ठे होकर अगर बात करें कि इस बार पंजा को हरा नहीं सकेंगे।
कौन है कमल? ग्रीन कमल कौन है?
<laughs> देखो, आपको तो पता, सबको पता है ग्रीन कमल का यूज करते हैं।
asaduddin owaisi हैं ग्रीन कमल, और येलो कमल कौन है? आम आदमी पार्टी।
अ, आप देखो, येलो, येलो कलर जो यूज करते हैं वो आम आदमी पार्टी है, ग्रीन कलर जो यूज करते हैं वो ओवैसी पार्टी है, और सेफ्रन तो है ही।
खोल के बताइए ना आप क्या कहना चाह रहे हैं। हाँ, वो ओवैसी की पार्टी हो गई और इनका सैफरॉन हो गया।
आप सबको पता है।
हाँ, आम आदमी पार्टी कह रही है,
देखो, एक एक कैंडिडेट को अगर आप देखोगे, एक एक कैंडिडेट को, जो कैंडिडेट जो चुना जाता है जिस पार्टी से, वो Congress में से लाए और Congress को कैसे किस तरह नुकसान करे, उसी हिसाब से उनकी चुनौती होती है, उसी हिसाब से उसको टिकट बांटी जाती है।
ठीक है, आम आदमी पार्टी कह रही है कि Congress पार्टी को वोट देने का मतलब यह होगा कि BJP को ही वोट करना, क्योंकि आपके फिर विधायक चुने जाएंगे, लौट कर इधर चले आएंगे। मैं आऊंगी इस सवाल के साथ।
देखो, उसमें तो, उसमें तो मैं एक बात बता दूं, उसमें तो दोनों की कंपटीशन चलती है।
हाँ,
मोदी जी अच्छा बोलेंगे या केजरीवाल जी अच्छा बोलेंगे, एक दूसरे पे दोनों, दोनों एक दूसरे अच्छा बोले, एक दूसरे के सामने कैसे बोल सकते हैं?
तो अच्छा बोलना अच्छी बात है या बुरी बात है? हाँ,
अ-, अपने आप को दोनों को सब, सबको पता चल गया है कि वो मोदी के से भी ज्यादा झूठ बोल सकता है और मोदी भी जानता है कि ये उनसे भी झूठ ज्यादा बोल सकता है।
हम्म, उन्हीं पर तो जनता भरोसा कर रही है ना। देखिए मोदी जी को दो दो बार देश के लिए चुन लिया, आपको दिल्ली से हटाया, पंजाब से भी हटा दिया।
नहीं, जनता को पता चला, ग्रेजुअली, ग्रेजुअली जनता को पता चल जाए। देखो, मैंने पहले बताया कि गुजरात की प्रजा, गुजरात की प्रजा ने नवनिर्माण आंदोलन किया है।
हाँ,
गुजरात की प्रजा को नमाली मत समझो, ये गुजरातियों को नमाली न, मत समझो। गुजराती आर ऑलवेज एंटरप्रीनर्स, पूरे दुनिया में गुजराती है और गुजराती को पता है कब टाइम पे क्या करने का है। और आप इस, इस चुनाव में आपको बताएंगे गुजराती कि हम लोग गुजरातियों क्या कर सकते हैं।
इनके पास मोदी है, आपके पास क्या है? इस सवाल के साथ मैं आऊंगी, लेकिन देवू सिंह जी उसके पहले BJP को ये क्या हो जाता है? आपसे थोड़ी देर पहले यहां पर asaduddin owaisi थे, उनकी ओर से कहा गया है कि जब भी चुनाव आते हैं हिंदू मुसलमान का मामला, खेड़ा में जो मुस्लिम युवकों की पिटाई हुई उसका मुद्दा वो उठा कर गए हैं। आप वहां के सांसद हैं, आपके एक विधायक के ऊपर गंभीर आरोप लगे थे, क्यों कुछ नहीं हुआ? किसी के खिलाफ मजबूत कार्रवाई करती हुई भारतीय जनता पार्टी की सरकार नजर क्यों नहीं आई?
इसका मतलब ये हुआ कि ओवैसी जी ये चाहते हैं कि जो मुस्लिम युवकों ने जो हिंदू धर्म का जो हमारा फेस्टिवल चल रहा था उस पर पत्थर मारा किया, उस पर पथराव किया, क्या वो सही है? ओवैसी ये चाहते थे।
उस पर एक्शन न लिया जाए।
वो कहने गलत तरीकों से युवकों को फंसाया गया है।
नहीं, नहीं तो गलत तरीके से युवक को फंसा गया ऐसा अगर वो बता रहे हैं, क्या आज तक गुजरात में ऐसी कोई घटना बनी कि जब हमारा नवरात्रि फेस्टिवल हो और उसमें मुस्लिम युवकों को कहीं पथराव करने के बाद या पथराव किया है, ऐसी कोई घटना बनी? कहीं नहीं बनी। पहली बार ये केवल तुष्टिकरण कारण और जो एपिचमेंट की राजनीति आज तक इस देश में चली है, इसी के चलती ये हिम्मत हुई है इस देश में, इस गुजरात में, कि ऐसे युवकों ने हमारे नवरात्र में जो हमारा सबसे अच्छा मतलब एक तरीके से मास का एक मूवमेंट रहता है, एक मास डांस का प्रोग्राम रहता है, भक्ति का, आद्यशक्ति का जो ये हमारा पर्व है, उस पर्व में आज तक गुजरात में ऐसी कभी नहीं बना। और पहली बार अगर मुस्लिम युवकों ने पथराव किया है तो उनको सजा न मिले, ऐसी ओवैसी चाहते हैं।
अपीजमेंट की पॉलिटिक्स कौन कर रहा है? आठ सालों से ज्यादा वक्त हो गया दिल्ली में आपकी सरकार है, सत्ताईस साल से ज्यादा हो गया यहाँ पर आपकी सरकार है, कौन कर रहा है ये पॉलिटिक्स?
देखिए, इम्पीचमेंट की राजनीति जिन्होंने की है आज वो सत्ता से बाहर है। फिर भी उनको पता है कि जब तक हम वही पोलराइजेशन वाली पॉलिटिक्स फिर से नहीं करेंगे, आज जो उनकी ताकत है वो ताकत धीरे-धीरे कम होती है, लेकिन तभी ताकत बढ़ सकती है जब वो पोलराइज करें।
हाँ,
जब ऐसी घटना को देश विदेश में, ये भारत की सम्मान तो कम होता ही है, लेकिन उनकी राजनीतिक फायदा के लिए ये लोग ऐसी घटना को बढ़ा चढ़ा के देश के सामने रखते हैं। क्या गुजरात इतने सालों से शांत है? करीब करीब 25 साल 27 साल से गुजरात में जो डेवलपमेंट हुआ है उसके पीछे ये गुजरात शांत सलामत है। आज गुजरात इतना डेवलप है, आज देश के हर कोने से लोग यहाँ रोजगार के लिए आते हैं। यहाँ तक कि यहाँ के जो प्रशासन के कई अधिकारी हैं जो रिटायर्ड होने के बाद भी एक तरीके से गुजरात में रहना चाहते हैं। जैसे एक मैं तो ये बोल समझता हूँ कि यहाँ से कोई विदेश में जाके अपना परिवार के साथ बस जाता है, वैसे ही गुजरात में देश के कई कोने से आते हुए लोग अपना घर बनाते हैं और गुजरात में डेवलप और पीसफुल गुजरात है।
गुजरात डेवलप है,
इसके कारण एफडीआई भी है, मैन्युफैक्चरिंग भी है, एक्सपोर्ट्स भी है, एग्रीकल्चर भी है, सोशल सर्विस भी यहाँ इतनी अच्छी है।
उसी मॉडल पर, गुजरात मॉडल पर देश, ठीक है, गुजरात मॉडल पर देश की जनता को भी BJP ने अपने पक्ष में कर लिया। गुजरात मॉडल इतना सशक्त है तो पूरी की पूरी कैबिनेट मुख्यमंत्री के साथ क्यों बदलनी पड़ गई?
देखिए, हर चुनाव में हम ये चाहते हैं कि हमारी नई पीढ़ी, राजनीतिक कार्यकर्ताओं की एक नई पीढ़ी तैयार हो, वो चाहे एडमिनिस्ट्रेटिवली तैयार हो, पॉलिटिकली तैयार हो।
तो मुख्यमंत्री तो आपसे ज्यादा उम्र के होंगे ना, नई पीढ़ी तैयार हो।
नहीं, नहीं, पीढ़ी की बात मतलब एक नए लोग आए, अपना दायित्व संभालने के लिए नए लोग आए।
हाँ,
हमेशा ये पार्टी का ये हमेशा, आज की ये चुनाव के समय की बात नहीं कर रहा हूँ, हर चुनाव में आपने देखा होगा तो करीब करीब 25 से 30% नए चेहरे इलेक्ट भी होते हैं और नए चेहरों को जिम्मेदारी भी देते हैं।
हम्म। चुनाव के दौरान टिकट दिया जाता है ना नए चेहरों को, पूरी की पूरी सरकार थोड़ी ना बदल दी जाती है।
ठीक ठीक नहीं, सरकार भी बदलती, सरकार का चेहरा नहीं, जब भी नहीं
इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ है जब टॉप टू बॉटम पूरी की पूरी सरकार बदल दी गई हो।
नहीं नहीं, ये ये पहली बार हुआ है, मैं मानता हूं, लेकिन ये इसलिए हुआ नहीं, इसीलिए हुआ कि यही, यही कार्यकर्ताओं को हम आने वाले समय में पूरे जो नई पीढ़ी है उनको ये गुजरात का जो अपेक्षा है, गुजरात की जो आकांक्षा है, उस
हाँ, तो इसका मतलब है ना कि उन लोगों ने काम नहीं किया। फिर से बार बार आप कह रहे हैं नई पीढ़ी, नई पीढ़ी, मुख्यमंत्री की उम्र कितनी है नई पीढ़ी?
नहीं, नई पीढ़ी मतलब आप एज के हिसाब से नहीं देखो,
मुख्यमंत्री की ही बात करेंगे ना, सबसे बड़ा चेहरा तो वही है।
मुख्यमंत्री तो है ही ना।
तो नई पीढ़ी कितनी उम्र के हैं मुख्यमंत्री?
नहीं, नई पीढ़ी की बात नहीं है, उम्र की बात नहीं है।
न, उम्र बताइए ना उनकी नई पीढ़ी।
मैं जो बोलता हूं नए कार्यकर्ता को अपना दायित्व समझने के लिए, दायित्व निभाने के लिए एक तरीके से भारतीय जनता पार्टी को तैयार करते हैं।
अगर आप नई पीढ़ी ये बता रहे हैं कि पहली बार वो विधायकी लड़े और जीते, उनको मुख्यमंत्री बना दिया गया, नई नवेली उन्हीं की सीट घाटलोदिया जो 2008 में अस्तित्व में आई, 12 में पहली बार चुनाव हुए, यही है नई पीढ़ी कि पहली बार वो चुनाव लड़े और इस वजह से उनको दे दो जिम्मेदारी।
नहीं, आप नई पीढ़ी नहीं है। आप जो मुख्यमंत्री की बात कर रहे हैं, करीब करीब 20-25 सालों से वो गुजरात में अहमदाबाद जैसे एक स्मार्ट सिटी, अद्यतन शहर जिसने बनाया है, उसमें वो कई ऐसे स्थान पे रहे हैं जिन्होंने एक तरीके से परफॉर्मेंस किया है। आप उनको एमएलए ना देखिए, उनका पुराना अगर कैरियर देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि सीएम जो है, नहीं सीएम जो रूपाणी जी ने 5 साल काम किया, रूपाणी जी ने भी 5 साल किया, नहीं 5 साल भी किया ना रूपाणी जी ने, रूपाणी जी ने 5 साल पूरा नहीं, रूपाणी जी ने 5 साल काम किया है, नहीं रूपाणी जी ने भी पांच, नहीं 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 वो तो ऐसा है, देखिए
तो इसका मतलब यही हुआ ना कि विजय रूपाणी जी ने परफॉर्म नहीं किया, रूपाणी जी ने परफॉर्म नहीं किया तो आपने इनको बना दिया मुख्यमंत्री, तो फंस जाएँगे सर आप फिर। क्यों हटा दिया उनको? कितना उदास सा चेहरा नजर आता है उनका। अब तो वो चुनाव भी नहीं लड़े, पहले ही कह दिया नहीं लड़ूँगा। नितिन भाई पटेल को भी आप लोगों ने किनारे कर दिया।
ऐसा है, मैंने जैसे बोला कि नहीं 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 ऐसा क्या, वो उन्होंने नहीं नहीं वो स्वयं बोले कि हम नई पीढ़ी को तैयार करना चाहते हैं, नई पीढ़ी को तैयार करें, नई पीढ़ी को
अब सबको फोन करके आप लोगों ने कह दिया होगा कि खुद ही से बता दो कि टिकट नहीं चाहिए। कौन बोलेगा स्वयं से? कौन सा ऐसा नेता होता है जो खुद से चुनाव नहीं लड़ने जाए? सच दिल पे हाथ रख के शाम का वक्त है।
नहीं नहीं होता है नहीं, ये भाजपा में होगा, भाजपा में होगा। मैं शाम को वक्त बोलता हूं, हमारी जो मुख्यमंत्री थी आदरणीय आनंदीबेन पटेल जी, तब उन्होंने लिख कर दिया था कि मैं 75 साल की हूँ, हमारी पार्टी ये चाहती है कि 75 साल के बाद नए कार्यकर्ता आए।
तो 75 साल था ना रूपाणी जी के साथ, तो 75 साल वाली बात नहीं थी।
हाँ, 75 नहीं नहीं तो, तो उनका निर्णय है, रूपाणी जी का निर्णय है।
मतलब आप लोगों ने कुर्सी से भी हटाया और चुनाव से भी हटा दिया।
नहीं नहीं वो रूपाणी जी का निर्णय है कि वो लड़ना नहीं चाहते।
उनका खुद का निर्णय कैसे हो सकता? खुद का निर्णय है उनका।
नहीं नहीं आप उन्होंने बताया, उन्होंने
तो उसका
आप बताइए, पुराने सिपा सालार रहे हैं आप,
बताया।
सवाल, सवाल इतना है, सवाल इतना है कि अब डबल इंजन की जो बात कर रहे हैं ना, उनका इंजन ही बंद हो गया है एक।
अंदर की बातें बिमल शाह जी आपको पता होंगी। हाँ,
इसी हिसाब से पूरे पूरा मंत्रिमंडल चेंज हो गया, पूरे मंत्रिमंडल को टिकट भी नहीं दिया। अब ये मशीन इंजन चलाने के लिए वो बहुत कोशिश कर रहे हैं। मोदी जी हर दस दिन में तीन बार आते हैं। हमारे अमित शाह जी, हमारे अमित शाह जी भी यहाँ पर रहते हैं।
लेकिन सर उनका एक इंजन तो ऐसा काम करता है ना कि आप लोगों को उड़ा ले जाता है।
हैं अजी?
उनका एक इंजन तो ऐसा काम करता है कि Congress को उड़ा ले जाता है।
नहीं, सवाल सवाल इतना है कि आपको पता है कि दो इंजन क्यों रखना पड़ता है।
हम्म।
एक इंजन अगर बंद होता है तो दूसरा इंजन दूसरा इंजन काम आता है, दूसरा इंजन काम आता नहीं, सवाल सवाल ऐसा है कि अब अब भी पता चल गया है मोदी जी हमारे गुजरात के हैं, सबको पता है कि मोदी जी शाह जी दोनों गुजरात के हैं, तो गुजराती हो तो स्वाभाविक तौर से कि हमारा प्रधानमंत्री है, हमारा होम, होम मिनिस्टर है।
वोट वोट तो एक ही इंजन के नाम पे मांगते हैं ना ये लोग, वोट तो मोदी के नाम पर मांगते हैं।
सवाल इतना है उसके होने के बावजूद भी गुजरात को जिस तरह का नुकसान हो रहा है, गुजरातियों को जिस तरह का नुकसान हो रहा है, गुजरात में आज जो स्थिति हुई है, गुजरात में उन्होंने जो बताया था कि आज भी नर्मदा योजना की इतनी बड़ी बात होने के बावजूद भी आज नर्मदा कैनाल जो गांव-गांव तक पहुंचने की बात थी आज नहीं हो रही है। जो पानी, जो पानी का आज भी सिचुएशन, पानी का सिचुएशन हर घर जल जो नया स्लोगन लेके आए, लेकिन आज मेरे साथ आओ गांव में, मैं बताऊं आपको क्या स्थिति है। आज जो स्वच्छता के बारे में अब जो करोड़ों रुपए का एडवर्टाइजमेंट का पैसा खर्चा करने के बाद आओ मेरे साथ अभी।
इतनी सारी कमियां आप गिना रहे हैं, उसके बावजूद विकल्प क्यों नहीं मानती है गुजरात की जनता आपको?
नहीं नहीं, हम तो मानते हैं, आएंगे बताएंगे आपको।
सर आएंगे तब आएगा, शुभ मुहूर्त कब आएगा Congress पार्टी का?
हाँ जो देखो विकल्प, विकल्प, विक, बस आठ तारीख को, आठ तारीख को, आठ तारीख को जब परिणाम आएगा तब पता चल जाएगा कि गुजरात की जनता जाग गई है, अब चौबीस की तरह इंतजार कर रही है।
Congress के तो अच्छे दिन आ ही नहीं रहे हैं गुजरात में। सर आपके हार्दिक पटेल इधर चले आते हैं, आपके अल्पेश ठाकुर इधर चले आते हैं, ऐसे 20 Congress के नेताओं की फहरिस्त है जो बड़े नेता जिन्होंने अपने दम पर चुनाव जीता वो अब BJP के लिए वोट मांग रहे हैं।
अरे बहन व्यक्तिगत इंडिविजुअल जी, अल्पेश ठाकुर जी एक बार चुनाव हार गए, आपको पता है, बाई इलेक्शन में चुनाव हार गए था अजी।
उपचुनाव हारे, उपचुनाव हारे, हाँ,
और इस बार की स्थिति में भी देखो हार्दिक पटेल भी हारने वाले हैं और ये अल्पेश ठाकुर भी हारने वाले हैं।
सीट बदल दी गई है, हाँ।
जो जो नेता को हमारे लेके गए थे वो सब धीरे धीरे धीरे, किसी को तो टिकट नहीं दिया, बाकी के लोग हार जाएंगे।
आपके युवा चेहरे खिसकते जा रहे हैं ना BJP में।
कौन?
देखिए ये तो कह रहे हैं कि हम नई पीढ़ी को तैयार कर रहे हैं, नए नए चेहरों को मौका दे रहे हैं, आपके ये युवा चेहरे हैं।
देखो उन, उसमें तो क्या है, मैं, मैं, मैं भारतीय जनता भाजपा के कार्यकर्ता को जानता हूं। बेचारा आज जिस तरह का मेहनत कर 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 करके अपनी पार्टी या अपने एरिया को डेवलप करते हैं, Congress Congress में से एमएलए आ जाते, उसको टिकट दिया जाता है। आज मेरे एरिया में हमारे जो अध्यक्ष है उसको ले गए भाजपा में, आज कपड़बंज से टिकट दे दी।
BJP के लिए अभी भी दिल धड़कता है आपका?
अरे क्या उसमें देखो आप अभी, अभी पता चलेगा।
हाँ,
मैं मानता हूं आज एक भी भाजपा के नेता जिसको साइड किया, किया हुआ है, एक भी भाजपा का कार्यकर्ता जिसको पता है कि भाई हमने इतने साल यहाँ पर आ, काम किया है, उसके बावजूद भी Congress के लोगों को लाके रख दिया है, ये सबकी हालत जो होगी आप देखना क्या होने वाली है।
Congress मुक्त भारत बना रहे थे आप, गुजरात युक्त Congress बनाने जा रहे हैं।
देखिए
चुन चुन कर अपने कार्यकर्ताओं को किनारे करके Congress से आए हुए तमाम नेताओं को टिकट देंगे तो क्या गुस्सा नहीं आएगा आपके कार्यकर्ताओं को?
Congress युक्त।
और फिर कमलम के बाहर अगर हंगामा किया जा रहा है BJP के कार्यकर्ताओं की ओर से, तो क्या गलत किया जा रहा है?
देखिए देखिए, एकाध घटना को छोड़ के इस बार कहीं भी ऐसा कोई हल्ला नहीं हुआ है जो आप बता रही है BJP कार्यकर्ता में।
हम्म।
और रही बात Congress को छोड़ने की, तो वो Congress को चिंता करनी चाहिए। और हम लोग जो राष्ट्रहित में, समाज हित में जिनको काम करना है, उन लोगों को हमेशा हमने स्वीकार किया है और हमने हमारी नीति रीति के हिसाब से उनका मोल्डिंग भी किया है और उस मोल्डिंग के बाद उनसे काम भी लिया है और समाज जीवन में उनको अच्छा लीडर की तरह प्रस्तावित किया है। और Congress को ये सोचना चाहिए, आत्ममंथन करना चाहिए कि ऐसी क्या बात है कि हमारे चुने हुए लीडर भाजपा में क्यों चले जाते हैं, ये Congress को सुनना चाहिए,
मैं बताऊं,
सवाल
मैं बताऊं,
सोचना चाहिए।
तो बड़ा है ना,
उसमें सवाल उनका बड़ा है, अच्छी बात है, लेकिन, लेकिन मैं बताऊं, बताऊं मैं, धांगध्रा के हमारे एमएलए को करप्शन का उन्होंने केस किया, केस करके उनको जेल में डाल दिया, उसके पर केस किया, उसके बाद उसके पास रेजिग्नेशन करवा दिया, रेजिग्नेशन करवाने के बाद उसको BJP में ले लिया, BJP में लेके उसको एमएलए बना दिया।
जीतते हैं आपके टिकट पर, प्यार आता है BJP पर।
क्या यही राजनीति है? कौन नहीं जानता ये राजनीति? कौन नहीं जाता है वो लालच वाली राजनीति, दबाने वाली राजनीति? आज हम वो भावेश कटारा वो गए, हमने तो पहले से चुनाव में उसके पति डिक्लेयर
फिर तो सर ये आपसे भी पूछा जाएगा ना कि Congress ने आपको क्या दे दिया कि आप BJP से उधर चले गए।
क्या जी प्लीज
<laughs> Congress ने आपको क्या दिया,
फिर तो फिर तो आपसे भी
है?
आप BJP क्यों छोड़े?
पूछा जाएगा ना कि Congress पार्टी ने आपको क्या दे दिया कि आपने BJP छोड़कर Congress का हाथ पकड़ दिया।
देखो मैं बताऊं, आप, आप, आप एज एन इंडिविजुअल, आप एज एन इंडिविजुअल मुझे आप प्रश्न पूछते हैं, नहीं मैं बताऊं आपको, मैं, मैं नेता के जॉब पे मैं, मैं वही बता रहा हूं,
नहीं, इंडिविजुअल नहीं पूछ रही हूं, बस ये एक नेता के तौर पर अगर BJP को वो लोग बुलाकर कुछ दे रहे हैं तो Congress बुलाकर आपको क्या दे रही है?
नहीं मैं वही बता रहा हूं। I had, I, I had personally take the decision that कि I have to work in the politics, और गुजरात में टू पार्टी पॉलिटिक्स ही है, और BJP का जो मेरा एक्सपीरियंस रहा, इससे कारण मैंने तय कर दिया कि मुझे BJP में नहीं रहना है, और उसके कारण मैं Congress में काम करता हूं। और Congress में मैं बताऊं आपको, Congress में काम करने के बाद
तो वही चीजें Congress के बाकी लोग तय कर रहे हैं, उनको नहीं रहना Congress के साथ, उनको अपना बेहतर फ्यूचर नहीं नजर आ रहा है Congress पार्टी में, तो वो लोग आगे BJP में।
मुझे मेरा, मैं देखो फ्यूचर, देखो राजनीति में अकेला फ्यूचर, मैं राजनीति को क्या कभी भी चांस वाली बात नहीं मानता हूं। मैं राजनीति को कैरियर बना के आया हूं, कैरियर ऑलवेज जिगजैग होती है। मैं राजनीति को कैरियर मानता हूं, राजनीति ऑलवेज जिगजैग होती है, कभी आप हारते हो कभी आप जीतते हो।
सर इनके पास तो मोदी है ना,
बाकी हम लोग, हम लोग राजनीति को, हाँ ठीक है, जो लोग राजनीति को अपना चांस समझते हैं,
वो ऐसा चुंबकीय चेहरा है कि गुजरात की पूरी सीटें उन्हीं के नाम पर। आप सोचिए पाटीदार आंदोलन, ऐसा लग रहा था कि BJP के लिए कितनी मुश्किल हो जाएगी।
अरे बहन जी
BJP भले निन्यानवे पर आकर रुक गई हो, लेकिन आप लोग तो सतहत्तर पर ही रह गए ना, जब इतनी खिलाफत थी BJP के को लेकर।
तो सत्तर, सतहत्तर, सेवेंटी सेवन को आप कम मानते हो?
अभी तो वैसी स्थिति किसी बड़े आंदोलन को लेकर नहीं दिखती।
जो स्थिति, जो स्थिति, जो स्थिति में, जो स्थिति में आप ग्रेजुअली देखो, हर पांच साल में नहीं, हमारा, हमारा ग्राफ देखो, हर पांच साल चुनाव होने के बाद इतना प्रेशर होने के बावजूद भी हमारी सीटों हर बार बढ़ती है।
77 अच्छी परिस्थिति है। तीस, तीस सालों में आपका वो सबसे बेहतर प्रदर्शन है। हम्म।
Congress को सब लोग गालियां बोलने के बावजूद भी Congress की सीट बढ़ती है। इस जो जो रीजन आप कुछ भी बताओ, चाहे इस बार, इस बार इसी हिसाब से बढ़ेगी।
इतनी तो नहीं बढ़ जाती ना कि इनको सत्ता से बेदखल कर दें आप। हाँ।
आप देखो, फर्स्ट टाइम Congress ने आपने देखा होगा कि हमने जो कैंडिडेट डिक्लेयर कर दिया है वो कैंडिडेट अपना काम पहले से लास्ट मिनट तक एक सौ बयासी सीटों का पहले अनाउंस नहीं होता था।
हम्म।
आप इस बार देखे होंगे आपने कि हर सीटों पर जहां पर हम लोग नहीं जीते थे, करीबन 40 साल से नहीं जीते, 27 साल से नहीं जीते थे, वो सीट हमने डिक्लेयर कर दी।
हम्म।
वहां के हमारे जो कार्यकर्ता है और हमने कार्यकर्ता को टिकट दी और कार्यकर्ता काम करने लगे, अपने अपने विस्तार में लगे हुए हैं। और सबको पता था कि हमारी कॉन्स्टिट्यूंसी में हम लोग क्यों इतने ज्यादा वोटों से हारते थे, क्योंकि हारने का रीजन वही था कि हम खुद हमारा वोट नहीं डलवा सकते थे, तो हमने वो लोगों ने स्टार्ट कर दिया है।
देवू सिंह जी, इसीलिए तो प्रधानमंत्री Congress की तारीफ कर रहे हैं ना, ये कहते हुए कि Congress का जो कार्यकर्ता है वो जमीनी स्तर पर लगा हुआ है, वो ना प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है ना कहीं जाता है, वो तो तारीफ कर रहे हैं Congress की।
मैं मेरा भी, मेरा भी BJP से Congress छोड़ना एक ही का, कारण है, Congress को कार्यकर्ता को मैंने देखा है काम करते
हम्म। अब तो पीएम भी तारीफ कर रहे हैं Congress की कि उनका कार्यकर्ता जमीन से जुड़ा हुआ है, मेहनत कर रहा है, उसको हल्के में मत आंकना।
हैं। कौन?
प्रधानमंत्री
हाँ, वो तो वही वही बात है ना, करता ही है काम।
हाँ
और मैं मानता हूं कि Congress के कार्यकर्ताओं के हिसाब से ही Congress चलने वाली है।
सही बोल रहे हैं
आज जो Congress चलती है Congress के कार्यकर्ताओं के हिसाब से ही चलती है और Congress के कार्यकर्ता ही परिणाम लाएंगे।
सर। आप लोग भी बड़े स्मार्टली बयान देते हैं।
उम्मीद
देखिए, ये Congress की तारीफ करने के पीछे की जो पॉलिटिक्स है उसको समझाना बड़ा जरूरी है। Congress पार्टी अगर BJP विरोधी वोट नहीं ले जा पाएगी और वो विरोधी वोट आम आदमी पार्टी जो कि आक्रामक तरीके से चुनावी मैदान में है, तो फिर वो जीत जाएगी, आपका खेल बिगाड़ देगी। इसलिए Congress की भी तारीफ करते रहो, जनता को कंफ्यूज किए रहो,
ऐसी कोई बात नहीं है,
ताकि वोट बटा रहे, थोड़ा इधर जाए थोड़ा उधर जाए और BJP उसमें बाजी मार जाए।
नहीं नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन जो भाई साहब ने भाई साहब ने बताया कि हमारा ग्रोथ हो रहा है, इसीलिए मैं मुस्कुरा रहा था कि उम्मीदों पे दुनिया कायम होती है, तो उम्मीद तो है।
मुस्कुरा रहे हैं सर आप, वैसे कोई बात नहीं है कह रहे हैं। हम्म।
लेकिन आप जो बता रही हैं कि किसी की डर के कारण हम कंफ्यूज कर रहे हैं, हम किसी को कंफ्यूज नहीं कर रहे हैं, हम एकदम स्पष्ट हैं। 27 साल से गुजरात की जनता ने भारतीय जनता पार्टी के विकास कार्यों को समर्थन किया है। भारतीय जनता पार्टी को जिस तरीके से उन, उन्होंने भरोसा दिलाया है हर चुनाव में, ये असेंबली का चुनाव नहीं, स्थानिक स्वराज्य का चुनाव हो, लोकसभा का चुनाव हो, हर चुनाव में गुजरात और भाजपा एक दूसरे के पर्याय बने हैं।
हम्म।
गुजरात मतलब भाजपा और भाजपा मतलब गुजरात। ये एक माहौल इस देश ने देखा है। और इस देश में जब ये चुनाव आ रहा है तब आने वाले समय में हम तमाम रिकॉर्ड ब्रेक करके सबसे आज तक का तमाम रिकॉर्ड भारतीय जनता पार्टी तोड़ के पूर्ण बहुमत की सरकार इस स्टेट में आने वाली है। यह हमारा संपूर्ण भरोसा है।
हम्म, पुराने रिकॉर्ड तोड़ देगी BJP.
पुराना संपूर्ण रिकॉर्ड तोड़।
क्या कर दिया है ऐसा कमाल की BJP को उसके राखों पर बिठा देगी जनता?
कमाल ये किया है कि हमारे पास वैश्विक नेता है, हमारे पास डबल इंजन की सरकार।
हम्म, कब तक मोदी जी के नाम पर, मतलब आप लोग अपना काम बताते ही नहीं हैं।
मोदी नहीं नहीं, एक देखिए, देखिए
एक नेता मिल गया उसी के नाम पर वोट पाते
कोरोना में
पॉलिटिक्स में क्या होता है?
रहो, पाते रहो, अपना काम नहीं बताओ।
नहीं, पॉलिटिक्स में चेहरा तो होता है ना, नेता होता है, नेतृत्व के साथ पार्टी का संगठन होता है, पार्टी की आइडियोलॉजी होती है, पार्टी का विकास कार्य होता है, सरकार नहीं, कुल मिला के इन टोटो होता है।
हाँ, अरे अपना भी काम बताएँगे नहीं करेंगे, अपना काम बताएँगे नहीं बताएँगे।
लेकिन मैंने जैसे ही मैंने पहले ही सेंटेंस बोला, आपने तुर मैंने एक ही सेंटेंस बोला है, मैं हर चीज को जोड़ रहा हूं कि पार्टी की संगठन शक्ति होती है, सरकार के विकास कार्य होती है, जनता के साथ जो कार्यकर्ता का लगाव है, जनता के लिए जो लोक कल्याण, गरीब कल्याण की जो योजनाएं हमने घर तक पहुंचाई हैं, विकास कार्य, इंफ्रास्ट्रक्चर है, और एक होता है पार्टी का नेता का एक भरोसा।
राज्य सरकार ने बीते पांच सालों में क्या किया बताएँगे नहीं बताएँगे आप लोग?
आज एक हमारे पास ऐसा नेता है जिसमें विश्व लोहा मानती है, जिनके अभिप्राय पे दुनिया के लोग ये सोचने पे
अरे सारा काम उन्हीं से करवाएँगे, कुछ काम आप लोग भी करेंगे।
नहीं नहीं, नेता तो होता है ना, नेता तो होता है ना पार्टी का। हम काम किए हैं ना, तभी तो सत्ताईस साल से हैं।
आप केवल मोदी के नाम पर वोट मांगते हैं ना, कामकाज पर वोट मांगने में बचते हैं आप लोग।
मोदी के नाम पर क्यों ना वोट मांगे? नहीं, मोदी जी के नाम पर क्यों वोट नहीं, हाँ, वो भी बताएँगे ना, वो भी बताएँगे, हम बता रहे हैं, एक अकाउंटेबिलिटी होता है।
आप बता नहीं रहे पांच सालों में क्या किया राज्य सरकार ने, बताइए क्या किया है।
देखो, पांच साल में इस गुजरात में भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने सबसे पहले गुजरात में जो इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया है, आज गुजरात में जो वाइब्रेंट गुजरात के बाद डेवलपमेंट हुआ है, सबसे ज्यादा फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट अगर कहीं भी आता है तो गुजरात में आता है। गुजरात में सोशल सर्विस, ये 108 की सेवा गांव तक जाती है 12 मिनट में, पहले कभी किसी राज्य में नहीं।
ये तो मोदी जी के कार्यकाल का आप गिना रहे हैं ना, वाइब्रेंट गुजरात तभी का है, इंफ्रास्ट्रक्चर तभी सड़कें बन गई थी, जाल।
नहीं, कार्यकाल की बात नहीं कर रहा हूं, लेकिन उन अरे वो आज एशिया की सबसे अच्छी हॉस्पिटल यहाँ है, हमारे पास एशिया की सबसे अच्छी सिविल हॉस्पिटल है, हमारे पास आधुनिक सेवाएं के साथ साथ टेक्नोलॉजी के साथ जो नई पीढ़ी की आवश्यकता है उसका हर क्षेत्र में, चाहे मेडिकल हो, इंजीनियरिंग हो, एजुकेशन में भी हमने जो इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया है।
आपने क्या किया? हम्म,
लेकिन यही गुजरात के लड़के बाहर जाते थे, आज गुजरात में सारे देश के दुनिया के लोग
गिना तो रहे हैं वो कामकाज अपना।
सवाल, सवाल इतना है नहीं, देखो, देखो
और देखिए उनके पास मोदी हैं, मोदी है तो मुमकिन है,
मोदी तो है ही, क्यों ना मांगे उन पर नाम
मैं अभी, मैं अभी मोदी,
आपके पास तो नहीं है ना, तो क्या करेंगे आप फिर?
हटा।
मैं बताऊं आपको कि जिस तरह की हमारा मित्र देवसिंह जी जो बात कर रहे हैं, उनको पता है कि मोरबी का ब्रिज कैसे टूटा, उनको पता है कोरोना में क्या हालत, लोगों को ऑक्सीजन के बिना कैसे, अ, लोग रास्ते पे मर गए। सबको पता है कि आज जो स्थिति में उन्होंने वेंटिलेटर के बारे में जो जो हुआ था वो सब देख रहे थे। गुजरात में आज कॉन्ट्रैक्ट पद्धति के कारण ये बच्चे, लड़का लड़कियाँ जिस तरह का एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है, उन्होंने रिजर्वेशन के कोटे का फायदा ना मिले उसके कारण और चौदह घंटा काम करो नौ हजार रुपये आपको पगार मिले, इस तरह का कॉन्ट्रैक्ट सिस्टम जो उन्होंने जो किया है पांच साल में, उन्होंने जो पांच साल में जो स्थिति गुजरात में खड़ी की है, बेरोजगारी की हो। आज मैंने देखा था कि सरकारी कर्मचारियों का एक लिस्ट आया था कि अलग अलग एजिटेशन जिस तरह का हो रहा था, मैं देख रहा था कि करीबन बीस बाईस अलग अलग संस्थाएं, अलग अलग लोग एजिटेशन कर रहे थे। मैंने गिना उसकी संख्या तो तीस लाख लोग परिवार, तीस लाख परिवार अलग अलग आंदोलन कर रहे थे। आपको शायद पता हो या पता नहीं हो, मुझे पता नहीं, लेकिन लास्ट टाइम का चुनाव में हमारे और BJP के बीच में डिफरेंस सिर्फ चौबीस लाख वोट का था। तीस लाख परिवार उनके सामने आंदोलन कर रहे थे। आज भी एक्सप्लोइटेशन जो जिस तरह का है,
सर वो सिर्फ 24 लाख नहीं होता है ना, 24 लाख बहुत बड़ा मार्जिन होता है।
नहीं, नहीं, मैं वही, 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 वही गिन, तीस लाख लोग एजिटेशन कर रहे हैं।
एक वोट पर सरकार बन और बिगड़ जाती है इस देश में। हाँ, इनके खिलाफ देखिए, लोग मानते हैं महंगाई है, यहां पर बैठा हुआ कोई भी शख्स नहीं कहेगा कि महंगाई नहीं है।
तो आप, आप आर्मी के हो, आप देखो ex army man, ex army man मर गया वहां पर। अरे मैं दूसरा नहीं, नहीं,
लोग मानते हैं बेरोजगारी है, लोग मानते हैं परेशानी, लेकिन घूम फिर कर आकर कहते हैं कि भैया यही इन्हें को देंगे वोट।
<laughs> नहीं, नहीं, अब
तो आप लोग वो भरोसा नहीं कायम कर पा रहे हैं ना। कौन मना करेगा? बारह सौ रुपए में सिलेंडर मिल रहा है। मैंने रिपोर्टिंग की है, मैं वडनगर गई थी, मैं मुख्यमंत्री के इलाके में होकर आई हूं, सब लोग मान रहे हैं कि बारह सौ रुपए में सिलेंडर मिल रहा है, लेकिन उसको आप लोग भुना पाने में नाकाम साबित हो रहे हैं।
तो फिर
वो कहते हैं महंगाई है, बेरोजगारी है, दिक्कत है, परेशानी है, अस्पताल नहीं है, ये नहीं वो नहीं है, फिर भी BJP को वोट डालेंगे क्योंकि मोदी है उधर। क्या है काट इसका?
बहन जी, बहन जी मैं आपको बताऊं कि बहन जी ऊपर से आप आगे आगे बढ़ोगे तो नीचे गिर जाओगे, फिर भी आप आगे बढ़ो तो हम क्या कर सकते हैं। सवाल इतना है, अब गुजरात को आप नहीं जानते बहन जी, मैं गुजरातियों को अच्छी तरह मैंने पूरा जिंदगी यहाँ पर बिताया हुआ है और हमने युवाओं के लिए बहुत काम किया है। इस बार आप देखना हर युवा वर्ग जिसको सबको पता है कि हमको बेरोजगारी में हम लोग जिस तरह जी रहे हैं, यहाँ ड्रग देखो, यहाँ दारू देखो, कितना ड्रग पकड़ा गया। हम पकड़ते हैं ड्रग, अरे क्या पकड़ते हो ड्रग, ड्रग क्यों है इतना आया? पंजाब बनाना चाहते हो आप गुजरात को? गुजरात की प्रजा को पता चलता है।
हर्ष संघवी आए हुए थे गृह मंत्री गुजरात के, इसी मंच पर आज सुबह मेरे साथ इंटरव्यू में कहकर गए हैं कि ड्रग्स पकड़ना तो हमारी कामयाबी है ना, जो ड्रग्स का उपभोग कर रहे हैं आप उन पर सवाल पूछेंगे या फिर जो ड्रग्स को पकड़कर देश के सामने ला रहे हैं कि हमने पकड़ा, ये तो कामयाबी हुई ना सरकार की।
अरे वो, वो सबको देखना चाहिए। अरे अरे वो तो कंपल्सन, वो तो कंपल्सन उनके लिए हो गया।
फिर
आज सबको पता है कि अगर पान की दुकान पे जाओ तो ड्रग लेने के लिए उसका जो वो क्या बोलते हैं उसका पिन आता है वो वहां मिलता है, बिकता है। यहाँ पर क्या बोलता है, पॉट, हाँ वो पॉट वहां पर मिलता है। पूछो किसी को भी, आज कोई भी पान के गले पे जाओ आप पॉट मांगो तो पॉट मिलता है। ये गुजरात है। आप किसी भी तरह का
बताइए मंत्री जी।
देखिए,
दारू चाहिए आपको तो पूरे गुजरात में कहीं कहीं भी जाओ, कहीं
हम्म
उनके हिसाब से ड्रग्स को पकड़ना नहीं चाहिए, उनका कहना यह है।
कई बड़े लोगों के वहां मिलते हैं। हम नहीं नहीं गटरों पकड़ना चाहिए, लेकिन बच्चे को जिस तरह स्थिति गुजरात में की है, कॉलेजों में स्कूलों में जिस तरह का ड्रग्स हो वितरण हो रहा है, आप पकड़ दो किसको?
उनका कहना है नहीं नहीं ड्रग्स को, ड्रग्स उनका
पेंडलर को पकड़ दो, जो छोटा छोटा काम करो उसको पकड़ दो।
एक भी आदमी बड़ा बताओ जो ड्रग एक्चुअली यहाँ पर लाता है, एक भी आदमी नहीं पकड़ा गया।
जवाब दीजिए।
जैसे जैसे ओरेवा वाला नहीं पकड़ा गया जयसुख भाई।
ड्रग्स के बड़े बड़े कारोबारी को पकड़ा है। और पहले जो था इसमें पूरे देश में जिस तरीके से ये एंटी ड्रग्स एक्टिविटी जो हमारे देश में जो विभाग बनाया है, जो कुल मिला के पुलिस में एक तरीके से जो समन्वय हुआ है हर क्षेत्र में काम करने वाली पुलिस के साथ, और इसी के कारण ही आज जो बाहर से जो ड्रग्स आता था वो ज़्यादा मात्रा में पकड़ा जाता है। और ये पकड़ना इतना काबिल नहीं, उनका कहना है कि एंड तक वो है, वो पहली बार इस देश में हो रहा है हमारी गृह विभाग की सजगता के कारण कि ड्रग्स का कारोबार इस देश में बंद हुआ है। जिस तरीके से आठ साल पहले इस देश में जो ड्रग्स आता था, जो व्यापार होता था, यहाँ तक की जो एक्टिविटी होती थी, वो सारी एक्टिविटी आज बंद हुई है।
ठीक है, चलते चलते आखिरी एक एक सवाल आप दोनों से मैं ले लेती हूं।
इसका कारण है हमारी सरकार की सजगता।
BJP के तमाम नेता ये कहते हैं कि दरअसल गुजरात Congress ने राहुल गांधी को अभी दूर रखा है क्योंकि उनके आ जाने पर गुजरात में जो भी Congress की सीटें आने वाली होंगी वो कम हो जाएंगी। वो आप पर तंज कसते हैं।
देखो आज आज राहुल गांधी जो काम कर रहा है ना, वो इतिहास बताएगा। जिस तरह का भारत जोड़ने का काम, जो जिस तरह का पब्लिक भी उनके साथ, देखो दो दो तीन तीन लाख लोग साथ में चलते हैं। मैं इतना बताऊं,
भारत जोड़ो कार्यक्रम चल रहा है, Congress टूटती जा रही है सर।
भारत जोड़ो कार्यक्रम इसलिए अभी हमने बताया कि वो गुजरात इसलिए नहीं आता, उन्होंने बताया ये कार्यक्रम हमारा पॉलिटिकल कार्यक्रम नहीं है, ये सही ढंग से गुजरात देश में भारत जोड़ने की आवश्यकता है। जिस तरह देश में आज जो बात हो रही है, इसमें राहुल जी ने अपने खुद ने एक, एक तो बताओ लीडर कि रोज का 25 किलोमीटर चले, आज एक महीना हो गया, 1000 किलोमीटर से ज्यादा किलोमीटर उन्होंने चल के बताया।
हम्म।
आज, आज देखो जिस तरह की अपने आप उन्होंने आज जिस परिवार ने अपने पति को खोया है, जिस परिवार ने उसको दादी को खोया है, जिस परिवार पूरा आज देश के लिए लग रहा है, और आप बता रहे हो राहुल गांधी और सोनिया गांधी की बात हो रही है। मैं बता रहा हूं कि भारत जोड़ने के लिए आज जिस तरह की कोशिश राहुल गांधी ने की है, राहुल गांधी को पप्पू कहने वाले की आज कोई बात नहीं रही है।
देखो हम तो नहीं बोल रहे, खुद बोल रहे, खुद बोल रहे।
आज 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 वो जो बोल रहे थे राहुल गांधी के बारे में, वो सबको पता चल गया राहुल गांधी क्या चीज है।
राहुल गांधी क्या चीज है ये देश को पता चल गया। देवू सिंह जी,
एक तो वो उन्होंने 25 किलोमीटर की बात की एक सेंटेंस में। हमारे यहाँ द्वारिका, अंबाजी, सोमनाथ, ये कभी-कभी देवी माँ के पावागढ़ के मंदिर जो लोग जाते हैं ना, पर डे 50 किलोमीटर 35 किलोमीटर चलते हैं, उससे नेता नहीं बन जाते हैं केवल 25 किलोमीटर चलने से।
अरे कौन की बात है भैया, अरे चलने की बात है, कौन की बात है।
एक बात, दूसरी बात, दूसरी बात, आपने
हाँ, दूसरी बात का मेरा सवाल था, आप लोग मजे ले लेते हैं एक दूसरे के नेताओं के बारे में, लेकिन अब चूंकि आप संचार राज्य मंत्री हैं इस वजह से 5G की सेवा, 4G तो ठीक से काम करता नहीं है और 5G का आप इतना बड़ा बड़ा मतलब वो दिखा रहे हैं, है ना सर?
नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल।
देख लीजिए।
देखिए, ये, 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 ये एकदम वास्तविक बात है।
सही बात है।
लेकिन हमने क्या, दो साल पहले जब कोरोना क्राइसिस हुआ और हमारे श्रद्धेय प्रधानमंत्री जी ने यह बताया कि हम आत्मनिर्भर भारत बनाएंगे, इस देश में करीब करीब चालीस हजार पचास हजार करोड़ का आयात होता था। हमने इंडिजिनस इक्विपमेंट बनाने के लिए आग्रह किया और इसी के कारण ही फोर जी लेट हुआ है और इसी के चलते ही हमने हाल ही में एक पैकेज भी दिया है जो फोर जी ने बिल, बिल्कुल फोर जी होगा।
अभी 4G का कनेक्शन ठीक ढंग से काम करेगा ना, कहीं भी जाओ।
हमने संकल्प किया है इस देश के हर कोने में फोर जी भी जाएगा और कुछ ही आने वाले समय में फाइव जी भी जाएगा।
हाँ।
और फोर जी इंडिजिनस होने के कारण थोड़ा लेट हुआ है, लेकिन ये हमारा आत्मनिर्भर भारत का संकल्प रहा है, क्योंकि हम ये सारी इंपोर्ट करते तो हमारी इकोनॉमी को ही नुकसान होता था।
ठीक है। हम्म।
आज विश्व में तीसरे नंबर पे अगर हमारी इकोनॉमी है, इसका कारण है देश के यशस्वी प्रधानमंत्री मोदी जी के विजन के कारण हर क्षेत्र में उन्होंने जो हमें मार्गदर्शन किया है, उसी के कारण ही आज हम विश्व की तीसरे नंबर की इकोनॉमी बनने जा रहे हैं,
तीसरे नंबर के बनने जा रहे हैं, अभी पांचवें पर हैं।
बनने जा रहे हैं। अभी पांच, वो ग्यारह पे छोड़ के गए थे, दस साल पहले ये लोग ग्यारह पे छोड़ के गए थे।
ठीक है, आप मुस्कुराइए नहीं, ग्यारह पे छोड़कर गए थे, आपको मुस्कुराने का कहाँ हक है?
हम और बावजूद क्राइसिस, दो साल कोरोना की क्राइसिस के बावजूद भी आज हम पांचवें में हैं, तीसरे पे जा रहे हैं। यही लीडरशिप का फर्क होता है।
चलिए, बहुत शुक्रिया आप दोनों मेहमानों का हमारे साथ पंचायत आजतक गुजरात के इस मंच पर शामिल होने के लिए।
हमारा thank you very much.
देखिए, बहस भी आपने देखी, लेकिन दोनों के दावे में कितना दम है इसके लिए आठ तारीख तक का इंतजार करना होगा। Congress, BJP या फिर कोई और, देखना रहेगा महत्वपूर्ण। बहुत शुक्रिया, बहुत धन्यवाद सर।